ये सब तुम पे डिपेंड करता है। कितने भी स्ट्रेटेजी वीडियो देख लो तो कुछ फायदा नहीं होगा जब तक तुम इंप्लीमेंट नहीं करोगे। So hello everyone, welcome to my channel. तो कैसे हो सभी लोग? तो I hope सभी लोग बढ़िया होंगे, घर बैठे मस्त वे में आप लोग अपने प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो बचे हुए लास्ट के 15 डेज और आने वाले हैं बोर्ड्स के एग्जामिनेशन, और अब काफी सारे लोगों के दिल और दिमाग में डर का माहौल और ज्यादा बन रहा होगा, क्योंकि जैसे जैसे एग्जाम करीब आएगा वैसे वैसे आप लोग के अंदर से जो अपना पॉजिटिवनेस था, जो कॉन्फिडेंस था, वो सभी का सभी गिरने वाला है। लेकिन उसको हम बचा सकते हैं इनके लास्ट के 15 डेज के अंदर, और जो लास्ट के 15 डेज के अंदर सर्वाइव कर देगा वही टॉपर आखिर बन जाएगा। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखें, आज का वीडियो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है आप सभी के सभी स्टूडेंट्स के लिए, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि इस तरीके का प्यारा कंटेंट मैं इस चैनल पे आप लोग के लिए लाता रहता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। तो जैसे कि आप सभी लोगों ने बहुत ज्यादा वीडियोस को पहले ही देख चुके होंगे कि लास्ट मोमेंट की स्ट्रेटेजी क्या रखना है, 15 डेज की स्ट्रेटेजी क्या रखना है। तो मैं ज्यादातर आप लोग को वैसे स्टडी प्लानर के थ्रू नहीं समझाऊंगा कि भाई ये है इतना, इतने घंटा इसको ऐसा दो, मतलब सुबह उठकर ऐसा पढ़ो, ये करो। मैं रोबोट नहीं बनाना चाहता हूं आप लोग की कि आप सुबह उठो, ब्रश करो, उसके बाद आप पढ़ने बैठो, उसके बाद आप 2 नंबर को चल जाओ, फिर उसके बाद आप नहाने चल जाओ, ऐसा वाला कोई प्लान नहीं बताऊंगा। मैं आप लोग को बताऊंगा कि किस तरीके से आपको अपने इस लास्ट के 15 डेज में स्ट्रैटेजी को फॉलो अप करते हुए अपने आप को बेटर बनाने के साथ साथ कॉन्फिडेंस लेवल को बूस्ट अप रखते हुए अपनी तगड़ी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाना है। क्योंकि इस लास्ट 15 डेज में अगर आप लोग यार रोबोट बनने की कोशिश कर दिए तो खेल खत्म होने वाला है। आप में से काफी सारे लोग कहेंगे कि भैया एक आप specific ideal time table provide कर दो। मैं जानता हूं कि आप में से काफी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अलग अलग स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं, कोई टेंथ का होगा, कोई ट्वेल्थ का होगा। लेकिन एक चीज समझने की कोशिश करो, मैं आप लोग को यह नहीं बता सकता कि आपको कौन से सब्जेक्ट में ज्यादा फोकस करना है। अब आप बोलोगे ऐसा क्यों? क्योंकि मुझे मालूम है कि आप में से काफी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं, किसी की स्ट्रेंथ किसी एक सब्जेक्ट में अच्छी है तो किसी की स्ट्रेंथ किसी दूसरे सब्जेक्ट में बेकार है। तो याद रखिए, अपने सब्जेक्ट्स को डिवाइड करने की जरूरत सबसे पहले आप लोग को पढ़नी चाहिए। जिस चीज का एग्जामिनेशन सबसे पहले आप लोग का आने वाला है उसमें थोड़ा ज्यादा फोकस करें, टाइम ज्यादा उसको आप लोग देने की कोशिश करें। और याद रखो, इस लास्ट मोमेंट के 15 डेज के अंदर आप लोग पूरे के पूरे 5 सब्जेक्ट तो यार अच्छे से नहीं पढ़ पाओगे। तो क्या करना है, 15 डेज के अंदर आप लोग के पास जो सब्जेक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए उसमें से आप लोग को मेन 3 सब्जेक्ट को ज्यादा फोकस करना है, और जो 2 मेन आप लोग के ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं उन पे आप लोग को यार थोड़ा कम फोकस करते हुए प्रिपरेशन करना है। क्यों? क्योंकि जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसको आप लोग तगड़े नंबर से पास आउट कर सकते हो कम टाइम दिए भी। मतलब क्या, अगर आप एक हफ्ता पढ़ रहे हो तो उसमें से अगर आप लोग 3 दिन भी अगर आप लोग यार अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट में फोकस कर लोगे तब भी आप तगड़े मार्क्स लेकर आ सकते हो। लेकिन जो मेन सब्जेक्ट है, चाहे वो 10th के हो, 12th के हो, किसी के भी हो, वो ज्यादा यार स्कैरी हो जाते हैं, क्योंकि वहां पे प्रिपरेशन हमारी उतनी खास नहीं रहती है। तो बेटर है उसमें ज्यादा फोकस करें और हो सके तो उन टॉपिक्स पे आप लोग ज्यादा फोकस करने की कोशिश करें जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग जानते हो यूट्यूब में बहुत सारे अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने सब्जेक्ट वाइज जो भी इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक्स होते हैं उनके बारे में आप लोग को पहले से चीजों को प्रोवाइड कर दिए होंगे। तो आप लोग यार इंपॉर्टेंट टॉपिक पे ज्यादा फोकस करें और उसके थ्रू अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाने की कोशिश करें, क्योंकि जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं वो वो टॉपिक्स होते हैं जो लास्ट ईयर, प्रीवियस ईयर या हमेशा से CBSE पूछता आया है। तो पॉसिबिलिटी जिस टॉपिक की ज्यादा है उसमें आप लोग ज्यादा फोकस करें। मतलब मेरा कहने का मतलब यह है कि आपको हार्ड वर्क नहीं करना है अब, क्योंकि टाइम ही नहीं है इतना, तो आप लोग स्मार्ट वर्क करने की तगड़ी कोशिश करें। इसके अलावा जो मेजर मिस्टेक मैक्सिमम लोग करने वाले हैं वो है अपने स्टडी मटेरियल को लेकर कि यार मैं इससे भी पढ़ लूंगा, उससे भी पढ़ लूंगा, यार नोट्स भी पढ़ लूंगा, मेरे दोस्त ने बताया उससे भी पढ़ लूंगा, भैया ने बताया तो वो भी पढ़ लूंगा, दीदी ने बताई थी वो भी पढ़ लूंगा। ऐसा नहीं करना है आप लोग को यार। एक अच्छा एजुकेटर जो भी आपका पसंदीदा हो सकता है, फेवरेट हो सकता है, उसके साथ पढ़ो। एक तगड़े से नोट्स जो आप लोग को लगते हैं कि यार ये जेन्युइन नोट्स है आप लोग के हिसाब से, और एक प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन बैंक ये आप लोग के पास होना चाहिए। ये सफिशिएंट है आपको तगड़े मार्क्स स्कोर करवाने में। अब आप बोलोगे कि भैया एनसीईआरटी करेंगे नहीं करें, देखो यार मैं जानता हूं टाइम कम बचा हुआ, इतना टाइम नहीं है कि हम लोग पूरी एनसीईआरटी पढ़ ले, लेकिन एनसीईआरटी के अंदर काफी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहते हैं। तो मैंने अब भी आप लोग को समझाया कि आप लोग को एक अच्छा क्वेश्चन बैंक रखना है सब्जेक्ट वाइज। तो इससे होगा क्या कि आप लोग के पास एक सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन बैंक होगी, उसके अंदर भी चैप्टर वाइज सारे टॉपिक्स आप लोग के होते हैं। उसी के अंदर आप लोग को यार ऐसा तो होता नहीं है कि सिर्फ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही रहते हैं, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर, एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस सब कुछ उसके अंदर इंक्लूड रहता है। तो अगर आप उसको एक से दो बार रिवाइज कर लोगे तो वो आप लोग के लिए तगड़े तरीके से बेनिफिशियल हो जाएगा। तो याद रखिए अपने स्टडी मटेरियल को कम से कम इस टाइम पे रखने की कोशिश करें, क्योंकि जितने ज्यादा स्टडी मटेरियल होगा मेरी गारंटी कि आप लोग यार परेशान होने वाले हो और बहुत ज्यादा हौच पौच हो जाएगा आप लोगों के लिए। इसके अलावा आप में से काफी सारे लोग ऐसे होंगे कि भैया रिवीजन कैसे करें, क्या सेल्फ स्टडी से करें या वन शॉट के थ्रू कर ले। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप कम टाइम के अंदर यार अपना सेल्फ स्टडी के थ्रू रिवाइज कर सकते हो तो बेशक आप सेल्फ स्टडी करने की कोशिश करो। लेकिन आपको ऐसा लग रहा है कि आप एक स्पेसिफिक चैप्टर को यार एक घंटे से बहुत ज्यादा टाइम लगा रहे हो और उस चक्कर में यार बाकी सब्जेक्ट की पढ़ाई नहीं हो पा रही है, तो उस टाइम पे आप लोग यार वन शॉट की मदद ले सकते हो। यूट्यूब में ढेर सारे वन शॉट्स आप लोग को मिल जाएंगे रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट के, तो उसके थ्रू आप लोग कंटेंट कवर अप कर सकते हो। मेरे चैनल पे आप लोग को फिजिकल एजुकेशन के वन शॉट कवर अप हो जाएंगे, जो सारे के सारे पहले चैप्टर से लेकर टेन चैप्टर के सभी के सभी वीडियोस बने हुए हैं तगड़े तरीके से, जिसमें कि आप लोग के कम टाइम के अंदर पूरा तगड़ा प्रिपरेशन हो जाएगा। इसके अलावा Zaki Saudagar physics नाम का एक नया चैनल है जो मेरा, उसमें क्लास ट्वेल्थ के लिए Physics के वन शॉट सारे मैं कवर अप करवा रहा हूं और काफी सारे चैप्टर मैंने करा दिया हूं, तो वहां से जाके आप लोग यार वन शॉट देख सकते हो Physics के लिए। और इसके अलावा आपके लिए बहुत सारे यूट्यूबर्स ने बहुत सारा कंटेंट प्रोवाइड कर दिया। तो यार अगर आपको ऐसा लगता है कि आप कम टाइम के अंदर यार रिवाइज करना चाहते हो और आप ज्यादा टाइम बर्बाद कर रहे हो तो भाई वन शॉट की तरफ जाने की कोशिश करें। इसके अलावा आप लोग को यार अपने स्ट्रेस को अवॉइड करना है, क्योंकि स्ट्रेस लेवल पचास गुना बढ़ने वाला है इस टाइम पे, क्योंकि आपका जो आसपास आपके जो दोस्त यार होंगे, आपके आसपास जो यूट्यूब है उसके अंदर बहुत सारी चीजें घूमते रहती है। वो क्या करता है कि यार किसी की प्रिपरेशन इतनी हो चुकी है, क्या होता है ना, कई बार हम लोग लाइव सेशंस अटेंड करते रहते हैं इस टाइम पे, और होता क्या है ना, काफी सारे लोग आंसर कर रहे हैं, अपन से नहीं बन रहा है, तो ऐसे में स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है। या आप अपने दोस्त को फोन लगा के बोले कि भाई कहाँ तक पढ़ लिया, उसने बोल दिया भाई मेरा तो सिलेबस 5 बार हो चुका है, तो आपका दिमाग खराब हो जाएगा। तो भाई आपको अपने आप को स्ट्रेस लेवल पे नहीं लेकर जाना है, आपको पॉजिटिव रहने की कोशिश करना। I know बोलना आसान है, लेकिन रहना तो पड़ेगा, नहीं रहोगे तो दिक्कत है। एक तो काफी सारी ऐसी ऑडियंस होगी जिनने साल भर पढ़ी है और उनको भी स्ट्रेस होगा, एग्री करते हो? और एक ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनने अभी लास्ट मोमेंट में पढ़ना चालू करे, उनको भी स्ट्रेस होगा। तो भाई एक बात बताओ, स्ट्रेस लेकर क्या एग्जाम अच्छा चला जाएगा? नहीं जाएगा ना। तो भाई 15 दिन बचे हो मुश्किल से, स्ट्रेस मत लो, एग्जाम दे दो, उसके बाद रिजल्ट के लिए स्ट्रेस लेते रहना जितना ले सकते हो। इसलिए दोस्तों पॉजिटिव रहो, कॉन्फिडेंट रहो, ओवर कॉन्फिडेंट कभी जिंदगी में मत होना, अंडर कॉन्फिडेंट भी नहीं होना है। हमें सिर्फ सेल्फ कॉन्फिडेंस होना है कि जो हम पढ़ रहे हैं उस पर आप लोग को भरोसा है और डेफिनेटली आप बहुत तगड़ा अच्छा स्कोर कर सकते हो। इसके अलावा एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो मेरे को लगता है कम लोग बताते हैं, ज्यादातर लोग इस चीज पे कवर नहीं करते हैं, वो ये है कि आप लोग को इनफ स्लीप लेना है। मैं जानता हूं एग्जाम टाइम है, आप लोग का दिमाग खराब हो रहा होगा कि यार इस लास्ट मोमेंट में कितना पढ़ ले, ये भी पढ़ ले, वो भी पढ़ ले, कितना कवर कर सकते हैं। तो आप में से काफी सारे स्टूडेंट होंगे जो नींद अपनी पूरी नहीं ले रहे होंगे, रात भर बैठ के पढ़ रहे होंगे। तो भाई एक चीज समझो, लास्ट के 15 दिन है, इसमें अगर आप नींद अच्छे से नहीं लोगे, नींद अच्छे से मतलब ये नहीं कि सो ही रहे भाई, अगर आप 6 से 7 घंटे की भी नींद ले लोगे तो सफिशिएंट है। हो सके तो रात की नींद लेने की कोशिश करो, क्योंकि रात बनी ही सोने के लिए। हमारा जो बायोलॉजिकल सिस्टम है वो उस तरीके से वर्क करता है। आप हो सके तो दोपहर वाली नींद मत लो, ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। उस टाइम पे आप प्रोडक्टिव रहने की कोशिश करो। आपकी इनफ स्लीप होगी तो वो आप लोग के लिए बेनिफिशियल रहेगा। आप यार मूड आपका फ्रेश रहेगा हमेशा, आप यार हमेशा प्रिपरेशन या पढ़ाई करने के लिए रेडी रहोगे। और साथ में अगर आपकी नींद ढंग से नहीं हो रही तो ये मेरी गारंटी कि आप लोग का फिजिकल साथ ही साथ मेंटल लेवल खराब होते जाएगा, क्योंकि पढ़ाई के टाइम पे मेंटल लेवल बहुत ज्यादा वर्क करता है और वो धीरे-धीरे करके खराब होने लग जाता है। और कुछ भी चीज ऐसे लगेगी कि यार कुछ पढ़ा ही नहीं है, ऐसा लगने लग जाएगा कि यार बस अब नहीं होगा मेरे से एग्जाम क्लियर, तो ऐसी चीजें आ सकती है। तो इसलिए आप लोग को ये चीज पे भी फोकस करना है। इसके अलावा आप में से काफी सारे ऐसे लोग होंगे कि भैया हमने सैंपल पेपर ले लिया, क्या करें, कितने सैंपल पेपर करें। भाई देखो सैंपल पेपर खरीद लियो, हो सकता है आपके सैंपल पेपर के अंदर 15 सैंपल पेपर हो, हो सकता है आपके सैंपल पेपर के अंदर 10 सैंपल पेपर हो, हो सकता है आप लोग के अंदर 100 सैंपल पेपर हो या 50 किताब ले लियो। एक चीज समझो, अगर आप ईमानदारी से 3 से 4 भी या जितने भी आप सैंपल पेपर कर रहे हो, आपकी मर्जी, वो आप पे डिपेंड करता है कि 5 कर रहे हो 10 कर रहे हो, अगर आप उसको ईमानदारी से कर रहे हो तो वो आप लोग के लिए बेनिफिशियल है। ऐसा नहीं है कि हवाबाजी में सैंपल पेपर को सॉल्व करते हुए बढ़े। क्लियर दोस्त, सैंपल पेपर आप लोग का लेवल कहीं ना कहीं बूस्टअप करेगा, क्योंकि जब एग्जाम देने जाओगे तो उस टाइम पे यार अगर आप ऐसे सोच रहे हो कि मैं प्रिपरेशन करके डायरेक्ट एग्जाम दे दूंगा, गलत है। आपको अपने आप को परखना जरूरी है। तो सैंपल पेपर के थ्रू आप अपने आप को परख सकते हो कि कितना प्रिपरेशन चल रहा है, कौन सी गलतियां हो रही है जिसको इस लास्ट मोमेंट में सही किया जा सकता है। याद रखो, ऐसा मत सोचना कि आप कोई भी कॉन्सेप्ट को इस लास्ट मोमेंट में नहीं समझ सकते हो। इस लास्ट मोमेंट में स्मार्ट वे करते हुए अपने आप को प्रिपेयर करो, जिससे कि जब आपको ऐसा लगे कि यार ये टॉपिक मेरे से छूट रहा है, वो हार्ड टॉपिक मुझे नहीं समझ में आ रहा, तो ये आपके पास अभी एक बहुत ही प्लस पॉइंट है जिसको पढ़ के आप तगड़े नंबर ला सकते हो। तो दोस्तों सैंपल पेपर के थ्रू अपने आप को जरूर एनालाइज करें। तो मार्केट में ऐसे ढेर सारे सैंपल पेपर्स आते हैं जो आप लोग की बहुत ज्यादा हेल्प कर सकते हैं। अगर आप मुझसे कहते हो कि कौन सा बेस्ट सैंपल पेपर रहेगा, तो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा Oswal Gurukul के सैंपल पेपर क्लास टेंथ ट्वेल्थ दोनों के लिए। इसके अंदर बेनिफिट आप लोग के लिए यह है कि आपके जितने भी पांचों सब्जेक्ट है वो एक ही बुक के अंदर कवर है, और ये एनसीईआरटी के क्वेश्चंस भी इसके अंदर इंक्लूडेड है, और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी इसके अंदर इंक्लूड करके दिए गए, और सारी चीजें नए सिलेबस के अकॉर्डिंग है। बहुत तगड़ी बुक है, आप इसको परचेज कर सकते हो। अगर आप चाहो तो इसको Amazon के थ्रू यार एक ग्रेट डील में जल्द से जल्द ऑर्डर कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। या अगर आप चाहो तो इसको यार ई बुक फॉर्मेट में पढ़ सकते हो, जो आपको और ज्यादा लेस प्राइस पे मिल जाएगी। तो तगड़ी बुक है, इसमें आपको सारे आंसर्स अवेलेबल है, सारे सब्जेक्ट, सारी ब्रांचेस सभी के लिए अवेलेबल है, और पांचों के पांचों सब्जेक्ट इसके अंदर है, तो जो आप लोग के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहां से जाके आप चेकआउट करें इस बुक को। इसके अलावा दोस्तों आप लोग को इस लास्ट मोमेंट के अंदर प्रोकेस्टिनेट बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि बचे ही मुश्किल से पंद्रह दिन है और आप ये सोच रहे हो कि मैं अगले दिन टाल दूंगा, मैं गैप में पढ़ लूंगा। गलत कर रहे हो यार, मत करो ऐसा। आप अपने आप को ही सच में यार उल्लू बनाने की कोशिश कर रहे हो, सिर्फ अपने दिमाग को ये दिखाने की कोशिश कर रहे हो कि ठीक है पढ़ लेंगे। ऐसा मत करो, ठीक है ना। थोड़े से सुकून पाने के लिए आने वाला जो सुकून है ना वो छिन जाएगा, तो ऐसी गलती ना करें। इसके अलावा काफी सारे ऐसे लोग हैं कि जो सुबह से बैठेंगे पढ़ने, पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, इस लास्ट मोमेंट में इतना ज्यादा अपने आप को हौच पौच कर लेते हैं टॉपिक में कि यही समझ में नहीं आ रहा है कि यार वो रिडबर्ग्स कांस्टेंट कहां पढ़े थे, मैथ्स में ढूंढ रहे बैठ के। ऐसी गलती ना हो जाए, ऐसा हौच पौचनेस ना आ जाए, इस वजह से आप लोग को थोड़ा थोड़ा ब्रेक लेते हुए चलना है, थोड़ा ब्रेक लेते हुए अपनी पढ़ाई को करना है। और याद रखो दोस्तों, अपने न्यूट्रिशन लेवल को बहुत अच्छा रखें, क्योंकि आप खाते पीते रहोगे तो डेफिनेटली ये आप लोग के मेंटल लेवल को भी यार सही रखेगा। देखो दोस्तों, जितना ज्यादा आप पढ़ना चाहते हो, जितनी ज्यादा कंसिस्टेंसी को बरकरार रखना चाहते हो, कहीं ना कहीं वो आप लोग की कैलोरी इंटेक पे भी डिपेंड करता है। तो आप अपने बीएमआर को यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा रखने की कोशिश करो। और इसके अलावा एक चीज याद रखो कि यार अच्छा न्यूट्रिटिव एलिमेंट को कंज्यूम करने की कोशिश करो। इस लास्ट मोमेंट में प्रोटीन रिच डाइट कंज्यूम करने की कोशिश करें दोस्तों। अच्छा खाओ और मस्त खाओ। ज्यादा कार्ब्स वाली डाइट लोगे तो नींद आएगी, और नींद आएगी तो पढ़ाई नहीं होगी। तो प्रोटीन रिच डाइट कंज्यूम करने की कोशिश करें, चाहे वो वेजिटेरियन सोर्स वाले हो या नॉन वेजिटेरियन सोर्स वाले, आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। और साथ में जब भी आप पढ़ाई करते रहते हो उस टाइम पे आप लोग थोड़ा बहुत ऐसे ड्राई फ्रूट्स वगैरह खा लिए या आप लोग पॉपकॉर्न वगैरह खा लिए, जिससे कि आप लोग का यार मेटाबॉलिज्म लेवल हमेशा बनते रहे। आप हल्का फुल्का कंज्यूम करते रहोगे तो इससे क्या होगा कि यार आप कैलोरी डेफिसिट नहीं होंगे और आप लोग के अंदर सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी रहेगी, जिसके थ्रू आप अपने दिमाग को यूज करके पढ़ाई में लगा सकते हो। इसके अलावा आप में से काफी सारे ऐसे लोग होंगे जो अभी के टाइम पे भी हेसिटेट कर रहे होंगे कि यार अगर मैंने इस टॉपिक के बारे में किसी से पूछा तो यार उसको लगेगा कि यार मुझे तो कुछ आता ही नहीं है। भाई हेजिटेट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप अपने स्कूल के टीचर से जाके टॉपिक समझें, अपने दोस्त से समझें, यूट्यूब के एजुकेटर से समझ लो, जिस भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से पढ़ते हो उनसे पूछ लो, ऑफलाइन एजुकेटर से पढ़ते हो उनसे पूछ लो। भाई पूछो, नहीं पूछोगे तो वक्त निकल जाएगा, तो फिर कुछ काम नहीं आएगा। शर्माने की जरूरत है नहीं भाई, अभी प्रिपरेशन का टाइम है, चल भले ही 15 दिन बचा हुआ है जो भी है, लेकिन घबराना नहीं है। कोई डाउट आता है, सिली भी डाउट आता है तो बेशक पूछो, सिली डाउट ही आप लोग को टॉपर बनाएंगे दोस्त। तो याद रखो, अपनी प्रिपरेशन को तगड़ी रखो, कंसिस्टेंसी मैटर करती है। अगर आप कंसिस्टेंट होकर इस 15 दिन में पढ़ोगे तो डेफिनेटली आप लोग बहुत तगड़े नंबर ला सकते हो। स्ट्रक्चरल वे में पढ़ने की कोशिश करोगे तो डेफिनेटली आप नंबर ला सकते हो। ये सब तुम पे डिपेंड करता है। कितने भी स्ट्रेटेजी वीडियो देख लो, लाख फटे तक आप वीडियो देख लोगे, 100-200 वीडियो देख लोगे, लेकिन उससे कुछ फायदा नहीं होगा जब तक तुम इंप्लीमेंट नहीं करोगे। और इंप्लीमेंट नहीं करोगे तो डेफिनेटली तुम लोग यार अपने सक्सेस की तरफ आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो याद रखो, तगड़ी प्रिपरेशन करने के लिए अपने ऊपर, अपने आप पे और साथ ही साथ खुद से एक प्रॉमिस जरूर करना है कि यार मुझे करना है, मुझे पढ़ना है, मुझे अच्छे नंबर लाना है, खत्म कहानी। तो आप अगर अपने दिल दिमाग में इस चीज को बैठा के रखोगे तो डेफिनेटली अच्छे नंबर आ सकते हैं। फिर किसी भी टाइप की स्ट्रेटेजी वीडियो को देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, मोटिवेशन वीडियो को देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। याद रखो, अब ये वो टाइम नहीं है कि आप ये वीडियो देखकर वो वीडियो देखकर एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन ले रहे हो। इंट्रिंसिक मोटिवेशन जगाना जरूरी है ना दोस्त, अपने आप को अंदर से जगाओ, क्योंकि लास्ट मोमेंट बचा है भाई लोग। अभी इस टाइम पे आप लोग को मायूस नहीं होना, जो मायूस होगा वो अपनी प्रिपरेशन खराब कर देगा। तो अपनी प्रिपरेशन को बेस्ट रखो, कॉन्फिडेंट होकर अपनी प्रिपरेशन करने की कोशिश करो। इसके अलावा आपके भैया आपके साथ बने हुए, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। इस चैनल पे आप लोग के लिए प्यारा कंटेंट मैं फिजिकल एजुकेशन और ऐसे प्यारे प्यारे वीडियोस में अपलोड करता रहता हूं। अगर आप ऐसा चाहते हो कि मैं सब्जेक्ट वाइज बता दूं कि कौन से वन शॉट वीडियोस आप देखना चाहते हो, कैसी स्ट्रेटेजी रखना चाहते हो अपने रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट की, तो मैं सभी सब्जेक्ट के ऊपर क्लास 10 12th के लिए बनाने की जरूर कोशिश करूंगा। आप हो सके तो यार डिस्क्रिप्शन में, सॉरी कमेंट में आप लोग मुझे जरूर बताएं, वहां पे जाके आप लोग अपने राय साझा कर सकते हैं, जो भी आप लोग चाहते हो, जिस भी सब्जेक्ट रिलेटेड, जिसमें आप लोग के लिए best YouTube channel, best notes, best strategy, सब कुछ मैं बताने की कोशिश करूंगा। अगर आप चाहते हो तो बेशक कमेंट बॉक्स में मुझे बताना। इसके अलावा मैंने आप लोगों के लिए Physics का एक नया चैनल लॉन्च किया हूं, Zaki Saudagar physics, उसको भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि वहां पे मैं डेडिकेटली आप लोगों के लिए तगड़ा वाला Physics का कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो एग्जाम से पहले वहां पे आप लोग की तगड़ी प्रिपरेशन कराने की जिम्मा मेरा है, तो उस चैनल को भी जाके जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए एंड करते हैं आज के इस वीडियो को, मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय। पढ़ाई करते रहें, सदा सेक्सी रहे मेरे स्टूडेंट्स, मेरी जान, बाय।